क्या कोरोना ने पद्मनाभ स्वामी मंदिर के खजाने को खाली कर दिया है? क्या पद्मनाभ मंदिर ट्रस्ट के पास अब पैसे बचे नहीं हैं? क्योंकि पिछले कुछ साल से अरबों के खजाने को लेकर चर्चा में रहने वाला भगवान पद्मनाभ का मंदिर इस बार नई वजह से चर्चा में है। जिस मंदिर को लेकर आज तक कोई ये अंदाजा नहीं लगा पाया कि वहां कितना खजाना छिपा है, उस पद्मनाभ मंदिर की ओर से कहा गया है कि उसके पास अब पैसे बचे नहीं हैं। इस रिपोर्ट को देखिए।
जहां है भगवान विष्णु का दिव्य दरबार, जहां शेषनाग पर विराजमान हैं भगवान पद्मनाभ, जहां बहती है भक्ति की अविरल धारा, जहां छिपा है सबसे बड़ा खजाना। पद्मनाभ स्वामी का वो मंदिर कठिन समय से जूझ रहा है। केरल के Thiruvananthapuram में स्थित पद्मनाभ स्वामी का मंदिर एक ऐसा मंदिर है जो भगवान विष्णु के भक्तों के बीच सबसे ज्यादा लोकप्रिय है। पद्मनाभ मंदिर की मान्यता और पौराणिकता भारत के धार्मिक इतिहास में खासा महत्व रखती है। पद्मनाभ मंदिर के गर्भगृह में भगवान विष्णु की विशाल मूर्ति विराजमान है, जिसे देखने के लिए हजारों भक्त दूर दूर से यहाँ आते हैं और ऐसा माना जाता है कि पद्मनाभ मंदिर के तहखाने में अरबों का खजाना दबा हुआ है। लेकिन कोरोना के कारण न केवल आम लोग बल्कि देश के सबसे अमीर मंदिर केरल के पद्मनाभ मंदिर की आर्थिक स्थिति भी खस्ता हाल हो गई। साल दो हज़ार ग्यारह में जिस पद्मनाभ मंदिर के एक तहखाने के अंदर से करीब सात सौ करोड़ से ज्यादा सोने के भंडार मिले थे, वहां अब सुप्रीम कोर्ट में जमा करने के लिए रुपए नहीं हैं। दरअसल पद्मनाभ स्वामी मंदिर प्रशासन समिति को केरल सरकार को ग्यारह करोड़ रुपए चुकाने हैं, जो केरल सरकार की ओर से मंदिर के रखरखाव पर खर्च किए गए। लेकिन पद्मनाभ स्वामी मंदिर समिति ने सुप्रीम कोर्ट के सामने इस खर्च को चुकाने में खुद को मजबूर बताया है। समिति के मुताबिक कोरोना के चलते श्रद्धालु मंदिर में नहीं आए, जिससे आमदनी नहीं हुई और इससे वो मंदिर के रखरखाव पर केरल सरकार की ओर से खर्च किए गए ग्यारह करोड़ रुपए चुका पाने में फिलहाल असमर्थ हैं और न्यास को मंदिर के खर्च में योगदान देना चाहिए। पद्मनाभ स्वामी मंदिर को भारत का सबसे अमीर मंदिर माना जाता है और इस मंदिर के तहखाने में कई सौ करोड़ के खजाने छिपे हुए हैं। ऐसे में पद्मनाभ स्वामी मंदिर प्रशासन की ओर से सुप्रीम कोर्ट में दी गई ये दलील कि आने वाला दान इनके खर्चों को पूरा करने के लिए पर्याप्त नहीं है, ये चौंकाने वाला है। पद्मनाभ स्वामी मंदिर प्रशासन की ओर से सुप्रीम कोर्ट में कहा गया है कि मंदिर में हर महीने सत्तर लाख के करीब चढ़ावा आ रहा है, जबकि मंदिर पर हर महीने एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए का खर्च हो रहा है। ऐसे में दान से मंदिर का खर्च पूरा नहीं हो पा रहा।
साल दो हज़ार तेरह की ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त पद्मनाभ स्वामी मंदिर ट्रस्ट के पास दो दशमलव आठ सात करोड़ नकद और एक दशमलव नौ पाँच करोड़ की संपत्ति है। इसके अलावा मंदिर ट्रस्ट विवाद भी फिर से सुप्रीम कोर्ट में शुरू हो गया है। तो न्यास के वकील अरविंद दत्तान ने कहा कि ये शाही परिवार की ओर से बनाया गया एक सार्वजनिक न्यास है और इसकी प्रशासन में किसी भी तरह की कोई भूमिका नहीं है। आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट ने केरल हाईकोर्ट के दो हज़ार ग्यारह के उस फैसले को पलट दिया था, जिसमें पद्मनाभ मंदिर के प्रबंधन और संपत्तियों का नियंत्रण देने के लिए एक न्यास गठित किए जाने का राज्य सरकार को आदेश दिया गया था। तब सुप्रीम कोर्ट ने देश में सबसे अमीर समझे जाने वाले मंदिरों में शामिल इस मंदिर के प्रशासन में त्रावणकोर शाही परिवार के अधिकार बरकरार रखे थे और प्रशासनिक समिति को पिछले पच्चीस सालों से मंदिर की आमदनी और खर्च का लेखा परीक्षा का हुक्म दिया था, लेकिन उसके बावजूद पद्मनाभ स्वामी मंदिर का विवाद खत्म नहीं हुआ और अपने रहस्यमयी खजाने के लिए मशहूर केरल के Thiruvananthapuram में स्थित पद्मनाभ स्वामी का मंदिर एक बार फिर से चर्चा में आ गया। Team news nation.